What's going on guys, RG here. मैं आ गया हूं आप लोगों के लिए लेके एक और review, review by RG channel पे। तो गाइज मैं एक चीज़ आपको बता देता हूं, आज हम जिस फिल्म का REVIEW करने वाले हैं, मैं थोड़ा निशब्द हूं इस फिल्म को REVIEW करने के लिए और थोड़ा स्तब्ध हूं इस फिल्म को देखने के बाद। फिल्म बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा रियल फैक्टर्स पे बेस्ड है और इतने ज़्यादा रियल फैक्टर्स पे बेस्ड सिर्फ एक ही बंदा फिल्म बना सकता है, वो है vivek Agnihotri. भाई कश्मीर फाइल्स हो या केरला स्टोरी, सबसे ज़्यादा खतरनाक फिल्में मानता हूँ मैं उन्हें अभी तक की फिल्म इंडस्ट्री में, because इतने बोल्ड टॉपिक्स लेके आने के लिए जिगरा चाहिए। और अगर हम बात करें यहाँ पे नाना पाटेकर, अनुपम खेर और पल्लवी जोशी के द्वारा अभिनीत ये फिल्म the vaccine war एक ऐसी फिल्म है जो कि शायद इस टाइम पे पब्लिसिटी लेवल पे अंडररेटेड है, लेकिन अगर फिल्म मेकिंग के बारे में बात करो तो नंबर एक पे जानी चाहिए, क्योंकि logic, story, reality, factors, emotions, everything is there in the film. आपको क्या चाहिए इस मूवी के अंदर वो मिलेगा। लेकिन अगर आपको सच चाहिए कि हमारे साइंटिस्ट, हमारे डॉक्टर्स कितने महान हैं, तो आपको पता चलेगा ये मूवी देख के। जिस तरीके से इंडिया का मजाक उड़ाया जा रहा था कि इंडिया कभी वैक्सीन बना ही नहीं सकता, इंडिया के कुछ लोगों ने बोला था कि फॉरेन वैक्सीन ले लो, लेकिन इंडियन साइंटिस्ट ने ना तो सिर्फ इंडिया में वैक्सीन लगा के रिकॉर्ड बनाया, बल्कि इंडिया के बाहर भी वैक्सीन भेजी और 200 करोड़ से ज़्यादा लोगों को इंडियन वैक्सीन लगी है। एंड गाइज, जो कि एक अपने आप में लैंडमार्क है, एंड I think India ने जो कर दिखाया है वो कोई छोटी बात नहीं है। और ये चीज़ आपको एक्सपीरियंस करने को मिलेगी। पहली बार मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ, कोविड से रिलेटेड अगर मुझे कुछ पॉजिटिव दिखा होगा तो वो इसी फिल्म में दिखा होगा, क्योंकि कोविड को जब भी हम याद करते हैं तो हमारी ज़िंदगी में सिर्फ रोना आता है या हम यही सोचते हैं कि क्या-क्या हमने खो दिया उस दौरान। लेकिन इंडिया को एक potential country in terms of pharmacy Covid ने साबित किया था, क्योंकि इंडियन वैक्सीन ने वर्ल्ड में एक लैंडमार्क स्थापित किया है। एंड ये लैंडमार्क स्थापित करने के लिए किन किन हर्डल्स को क्रॉस करना पड़ा साइंटिस्ट को एंड डॉक्टर्स को, ये मूवी उसे पूरी तरह दर्शाने में सफल होती है। और फिल्म मेकिंग के मामले में, सिनेमाटोग्राफी के मामले में, particular hands down to cinematography बहुत प्यारा काम करा गया है। एंड कलर करेक्शन बहुत जेन्युइन रखी गई है, देखने में अच्छी लग रही है मूवी। लेकिन जो इसका बीजीएम है, एक ही बीजीएम पूरी मूवी के अंदर आपको सुनने को मिलेगा, जब भी वो सुनने को मिलेगा आंसू तैयार रखना, क्योंकि एक बाल्टी तो निकल जाएंगे। और उसके बाद जब आप मूवी के एंड तक पहुंचोगे, क्लाइमैक्स सीन में जब नाना पाटेकर अच्छा है, करेंगे, मतलब अपना वो एस प्रोडक्ट लेकर आएंगे जिसे हम एक्टिंग बोलते हैं, तब आपको पता चलेगा कि भाई इमोशंस किस तरीके से लोगों के अंदर से उभार के बाहर लाए जाते हैं। वादा करता हूं आप लोगों से, ये मूवी देखने के बाद कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए अपनी सीटों पे बैठे रहोगे, ये सोचते हुए कि हमने क्या देखा और हम किस चीज़ को झेल कर आज ये फिल्म देख पा रहे हैं, जिसका नाम था Covid. And I think vaccine war एक ऐसी फिल्म है, या ये उस फिल्म, उन फिल्म्स के लिए एक थप्पड़ है जो कि इलॉजिकल स्टफ बना के बोल देते हैं वी आर एंटरटेनिंग। एंटरटेनिंग ठीक है, एंटरटेन करना भी एक लेवल पे ठीक है, लेकिन कभी-कभी फिल्म्स को सिर्फ एज अ मैसेज भी यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। और ये उनमें से एक फिल्म है जो हर बच्चे को देखनी चाहिए। उन्हें पता चलना चाहिए कि हमारे देश का एक्चुअल पोटेंशियल क्या है, चाहे वो फील्ड ऑफ फार्मेसी हो, चाहे वो फील्ड ऑफ फिल्म मेकिंग हो। और गाइज ऑनेस्टली अगर हम राइट आइडल्स चुनेंगे तो राइट रास्ते पे जाएंगे, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। एंड ऑनेस्टली बहुत बहुत ज़बरदस्त मूवी लगी मुझे। और हाँ, रही बात मूवी को रेट करने की, ये मूवी रेट नहीं की जा सकती, ये मूवी बियॉन्ड रेटिंग है। And I think each one of you guys must go and watch the film just for the experience. And वादा करता हूँ, आप मेरा ये REVIEW लिटरली, आप मेरा ये REVIEW लिटरली गले से लगा लोगे कि मैंने आपको एक सही फिल्म को देखने के लिए बोला। Amazing movie, one of the finest films I would say in the recent times. Covid के बाद की one of the most most logical films. चाहे इस फिल्म के आप वीएफएक्स की भी बात करो, वो फिल्म बहुत प्यारी लगती है, लगते नहीं कि वीएफएक्स हो रखे हैं। हालांकि इसके अंदर जो रैट टेस्टिंग या मंकी टेस्टिंग या एनिमल टेस्टिंग की गई है वो वीएफएक्स के थ्रू ही हुई है, लेकिन देखने में बिल्कुल नहीं लगता। You will feel like what camera work they have done, what VFX work they have done, and it's amazing. एक बार के लिए तो मुझे पता ही नहीं था कि ये रियल नहीं किया है इन्होंने, but it looked really real and मज़ा आ गया। एंड आपको कैसी लगी ये मूवी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेरे को बताना, मुझे बहुत मज़ा आया देख के। एंड पता चला कि हमारा देश हर बार की तरह हमारे लिए एक और, वो कहते हैं ना कि लैंडमार्क स्थापित करके आया और हमारी छाती चौड़ी हो गई है ये देख के कि हमारे साइंटिस्ट और हमारे डॉक्टर्स कितने काबिल हैं और कितने ज़बरदस्त हैं। खैर, काबिलियत साबित करने के लिए एक फ़िल्म की ज़रूरत नहीं होती, हमारे साइंटिस्ट और डॉक्टर्स कितने काबिल हैं ये हम सब जानते ही हैं। इन लोगों की इज्जत करना हमेशा हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और हमेशा हम करते रहेंगे। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस फिल्म को ज़रूर देखें, so that you get to know what India has actually gone through. जय हिंद।